बिस्मिल्ल्रमान रहीम असलम अलेकम वेलेकम टू वीजियो मेंटौ आज हम लोग देखेंगे सी प्लस प्लस का फाल लूप आपके CS201 का एक मेजर पार्ड का आपका है तो हम इसको देखेंगे कि यह किस तरह काम करते हैं इसके और लोब आपको फॉलूप आप ऑफॉलूप झा जॉलुप हलेकर आपको सबसे जए सबसे जएते हैं वह9 और ते lij के सबसे कारते को ये साधा भी है और आपके तो हम अपना ने प्रोज्रिक्नट लेते हैं यहां और लूप and continue करेंगे next and finish तो हमरे पास यह source file के अंदर है लोग जानते हैं मेरवाद main ctp file है देखें हमारे पास basic जो हाँ मिलती है code वो लिखा हूँ को skip करेंगे तो सबसे पहले मैं आपको जो for loop का syntax है वो बता दूँगे हम for loop किस तर लिखते हैं हम for को keyword use करते हैं then breaks लगाते हैं ब्रैक्स में conditional statement लिखते हैं जनाब अपनी ठीक हो क्या है हमारे बास conditional statement आती है और हर conditional statement के बाद आपका semi current must है for loop में तीन condition लिखते हैं एक जिसको initial initialize करते है variable को दूसरी जो condition होती है एंटिसरी जो इकन्डिशन होती है ठीक है हम जिस में initialize करते है variable को उसके बास semi-colon लगाते हैं then जो हमरास conditional statement होते हैं उसके हम लगाते हैं आपका semi-colon then जो आपकी last में होती है increment statement उसके semi-colon नहीं लगाते और हम इस breaks के end पे भी semi-colon जहां पर नहीं लगाती होते ठीकए यह देखें मैं आप नहीं लगा रएंदेन हम curly breaks के अंदर जो चीज़ भी लिखी होती है जो मैं यहां को करता हूं copy and my यहां पर करता हूं इसको paste इन curly breaks के अंदर जो भी चीज़ लिखी होती है वो प्रेंट होती है यह मेर्ड आने पास फार लोग मेर कंडिशन ट्रू होती है तो इतर आ अप कंड्रूल यहां आ जाता है जहां से इसको एपड़ा होता हुग तो हम एक साधा सा प्रोगाम लिखते हैं साधा सा एक लूप बनाते हैं किस तरह यह काम करता है तो मेरे पास यह int है integer type का हम a लेंगे और उसको हम initialize भी कर देंगे साथ साथ पांच के साथ ठीक है अब हम लगाएंगे यहां पे conditional statement के जो मेरे पास variable a है वो less than equal है less than equal है पांच के ठीक है धन हम यहां पे increment लेंगे एक प्लस फ्लस ठीक हो क्या अब यहां देखें कि मैंने इस for loop के end पर कोई semicolon नहीं लगाया मैंने एक semicolon लगाया जनाब इंट के बाद ठीक है, एक semicolon मेन लगाया है conditional statement के बाद sorry लगाना भूल गया यह जहां पर ठीक है एंट मैंने इनके में स्टेटमेंट को बाद कोई सेमी कॉलन नहीं लगाया एंट मैंने एड़ एंट फॉर लूप के एंट पर भी कोई सेमी कॉलन नहीं लगाया तो हम देखते हैं इसको रॉन करके बिल्ड करके कि यह किस तरह काम करते हैं हमरे पास कोई च्टीब हो रही है हम यहां फे पांच की जुगा एक लिखक będzie है, तो तेने क्या होता है? इसको देन करेंगे, बिज्ट करने कि बात हम इसको प्ले करेंगे तो अब छोग हमारे पार वर्ड है वो पांच बार शो हो रहा है, यह पांच बार हमारा पास्वर डिफ्रेंट एक्जिक्यूट हुआ है अच्छा अब इसमें अंदर डिफरेंट आप function भी प्रॉपर्म कर सकते हैं डिफरेंट आपका for loop के अंदर आप fels की statement भी लगा सकते हैं for loop के अंदर आप switch statement भी लगा सकते हैं फाल लू का मुक्सद क्या है कि चीजों को इरिटेट करना रोटेट करना एक ही किंडिशन को जो बार बार टूद रहे दिन को रोटेट करते हैं न ठीक हो गया जी तो होप सो आपको ये समझा होगा आम इसको जो नेक्स्ट प्रोग्राम है वो बाद में देखेंगे पेस्टिक आपको समझाने के मुक्सद यह था किसको बेस्टिक सेंटेक्स है वो किस सरा काम करता है जो पेसिक प्रोग्राम लेखते हैं वो किस सरा लेख जाता है तो अगर वीडियो अच्छी लग गया है लाइक करें शेयर करें हैं कमेट करें एंड सब्क्राइब तो नहीं करें